G20 Summit को अब कुछे दिन रह गए हैं इस दोरान दुनिया भर के High Profile विदेशी महमान भारत आएंगे इन High Profile महमानों के लिए Luxury Hotel से लेकर Luxury कारों तक के इंतजाम करे गए हैं काफी सारी सुखसुविदाओं की विवस्था की जा रही है आपको बता देएं इन विदेशी महमानों के लिए 1500 Luxury Imported Car मंगवाई गई हैं इन में Bugatti, Bentley, Porsche, Volkswagen, Lamborghini, BMW 5 Series, Audi, Mercedes E-Class और GLS सडकों पर दोड़ते दिखाई देंगी आपको इन भी delegates आ रहे हैं जितने भी countries के आ रहे हैं वो सबके लिए डिली गवर्मेंट ने लक्जरी गाड़ियां मंगवाई हैं उनकी डिमांड करी हैं कम से कम साड़े 400 से जाजा दिमांड आई है तो उन में से कुछ हमारी भी 1500 गाड़ियां लक्जरी जो है वो लगी है जी ट्वेंटी समिट में उन में से सबसे महेंगी गाड़ियां आपके पीछे देख सकते हैं Mercedes Maybach है उसके अलावा BMW 5 Series, Mercedes E Class, S Class, GLS, Audi Q7, BMW 5 Series और तमाम गाड़ियां आपको देखने को मिलेंगी ये सभी कार G20 में शामिल होने आ रहे डेली गेट्स के लिए हैं इन में से आदे से ज्यादा कार Left Hand Driving कार है मतलब अब देली की सडकों पर विदेशी नंबर वाली गाड़ियां चलती आपको नजर आएंगी ये लगजरी इंपोर्टिट कारे विदेशी गेस्ट को एरपोर्ट से रिसीव करने होटल लाने ले जाने, कहीं घूमने और सम्मेलन तक लाने का काम करेंगी जानकारी के नुसार G20 सम्मेलन में 70 लाख रुपे से लेकर 2 करोड रुपे तक की कीमत वाली प्रीमियम विदेशी कारे इसमाल होगी प्रीमियम की बात करें तो हमने इसमें गाड़ी का नंबर प्लेट जो है वो भी प्रीमियम लिया हुआ है आप देख सकते हैं जैसे 0001 इसका VIP नंबर है ताकि गाड़ी को वो नंबर सूट भी करें और जो है क्लाइंट बैठे वो गाड़ी के साथ साथ नंबर का भी आनन ले रिपोर्ट्स कहती हैं कि इन इंपोर्टिट गाड़ियों में से कई आर्मी और CRPF को मिलेंगी CRPF के साड़े 400 से ज्यादे स्पेशली ट्रेंड कमांडो डेलिगेट्स के साथ इनमें ड्राइब करेंगे विदेशी मेहानों के लिए 1258 विदेशी कार 242 कमर्शल टैक्सी की विवस्था भी की गई है इसके लावा All India Tourist Registered Vehicle के साथ भारत की लगजरी कार अर्बेनिया वाल्स्वागन बसों की विवस्था भी की गई है रिपोर्ट्स के नुसार गेस्ट के लिए विदेशी बसें और On Duty Officers नेताओं के लिए छोटी गाडिया है इनमें Carnival, Artiga, Innova, Krista, High Cross और Volvo की सबसे ज्यादा डिमान रही है बात इन गाडियों पर आने वाले खर्च की करें तो G20 सम्मेलन के दौरान महमानों के लिए जो लगजरी गाडियां विदेशों से आ रही है उनका एक दिन का किराया 10,000 रुपे से लेकर 70,000 रुपे तक हो सकता है G20 में ट्रेवलिंग का सारा काम दिल्ली की कार रेंटल कांपनी KTC के हवाले है इसके लावद G20 में टोईटा की हाइट सीरीज को नेपाल से मंगवाया गया है इस कार की डिमांड देखते हुए नेपाल में इंडियन एमबसी से कॉंटक कर 25 गाडिया इंपोर्ट हुई है G20 के दुरान दिल्ली में पहली बार हुंडाई की जैंसेस मॉडल 250 लेफ्ट हैंड मॉडल भी लगजरी कार में दिखाई देगी BMW और Hyundai ने G20 के लिए मुफ्त में अपनी गाडिया दी है यानि इस बार तो दिल्ली की सड़कों पर ऐसी गाडिया भी दिखाई देंगी जो आज तक भारत में आपने कभी देखी ही नहीं होंगी बिस्तक आपके लिए लाया है प्रेमियम मेंबर्शिप प्रोग्राम जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायते जिन में मार्केट न्यूसलेटर, लाइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत बुचुचु इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं सिल्वर, गोल्ट और प्लाटिनम जिनके शुरुवात मात्र एक सो उनसर रुपे महिने से होती हैं इससे जुड़ना भी बेहदासान है, बिस्तक के यूट्यूब चैनल पर जाए, जॉइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें बस बन गए आप हमारे प्रेमियम मेंबर झाल पर कि यूब आप हमारे प्रेमियम मेंबर